Hi Friends, क्या आप अपने घर में नया टीवी कनेक्शन लगवाने की सोच रहे हैं? और जब आप टीवी कनेक्शन लगवाने जा रहे हैं तो आप DTH कनेक्शन लेना चाहिए आपको या केबल टीवी सर्विस लेना चाहिए, इस बात को लेकर कंफ्यूज हो जा रहे हैं। अगर ऐसा है तो ये Video आप पूरा देखिए, क्योंकि इस Video में मैं DTH सर्विस और केबल टीवी सर्विस का फुल कंपैरिजन करने जा रहा हूं। इस Video को देखने के बाद आपको DTH सर्विस और केबल टीवी सर्विस में क्या-क्या डिफरेंसेस है वो बहुत अच्छे तरीके से पता चल जाएगा। सबसे पहले अगर हम लोग बात करें कि इन दोनों टेक्नोलॉजी में पुराना टेक्नोलॉजी कौन है, तो केबल टीवी सर्विस जो है वो DTH सर्विस से कहीं पुराना है। हमारे देश ही क्या, पूरे दुनिया में जब लाइव सैटेलाइट चैनल देखना होता था तो पहले केबल टीवी सर्विस से ही लोग लाइव सैटेलाइट चैनल देख पाते थे। दो, हमारे देश भारत में 2003 में डिश टीवी ने पहली बार DTH सर्विस को लॉन्च किया। 2003 से पहले केबल टीवी के थ्रू ही हम लोग सारे चैनल्स को देखा करते थे। केबल टीवी के पुराने टेक्नोलॉजी होने के बावजूद केबल टीवी के कुछ एडवांटेजेस भी हैं, और वे क्या-क्या एडवांटेज है पहले उसके बारे में बात कर लिया जाए। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं प्राइसिंग की। अगर हम लोग पहली बार कनेक्शन लेने जा रहे हैं, अगर हम लोग DTH का कनेक्शन लेंगे और केबल का कनेक्शन लेंगे तो केबल टीवी का जो सेट टॉप बॉक्स है वो DTH का जो सेट टॉप बॉक्स है उससे कहीं सस्ता आपको देखने को मिल जाता है। और चैनल का जो सब्सक्रिप्शन चार्ज है वो भी केबल टीवी में कम देखने को मिल रहा है, कम पैसे देने होते हैं चैनल के हिसाब से। लेकिन जब से टीआरएआई का नया रूल आ गया है, नेटवर्क कैपेसिटी फी इंप्लीमेंट कर दिया गया है, उसके बाद पर चैनल के हिसाब से जो चार्जेज हैं वो केबल टीवी पे भी उतना ही लग रहा है और DTH पे भी उतना ही लग रहा है। लेकिन अगर पैकेज के लिहाज से बात करें तो दोनों में प्राइस का डिफरेंस आपको देखने को मिल सकता है। केबल टीवी का दूसरा सबसे एडवांटेज ये है कि ये हर वेदर में काम करता है। जी हाँ दोस्तों, अगर बारिश का मौसम है और अगर आपने अपने घर में DTH लगवाया हुआ है तो बारिश के मौसम में DTH का सिग्नल वो बहुत फ्रीक्वेंट बेसिस पे लॉस होता है। आप लोग के घर में अगर DTH होगा तो आप लोग देखते भी होंगे कि बारिश होने के कारण तुरंत DTH का जो सिग्नल है वो लॉस हो जाता है। और उस समय अगर आप कोई प्रोग्राम देख रहे हो या क्रिकेट मैच या इस तरीके का प्रोग्राम देख रहे हो और उसी टाइम अगर बारिश आ जाए तो आपका जो मजा किरकिरा हो जाता है। लेकिन केबल टीवी सर्विस के केस में ऐसा नहीं हो, होता है। बारिश कैसा भी हो, सिग्नल लॉस होने की समस्या वहां उत्पन्न नहीं होती है। अगर आप पूछेंगे कि ऐसा क्यों होता है, तो ऐसा इसलिए होता है कि DTH सर्विस का जो ब्रॉडकास्टिंग है, सैटेलाइट से जो सिग्नल आते हैं हमारे डिश के तरफ, उसका फ्रीक्वेंसी बैंड और केबल टीवी के लिए जो फ्रीक्वेंसी सैटेलाइट से डिश के तरफ आता है उसका फ्रीक्वेंसी बैंड, दोनों अलग-अलग फ्रीक्वेंसी बैंड पे काम करते हैं। और DTH के लिए जो फ्रीक्वेंसी बैंड आता है वो बारिश के बूंदों से, मतलब बारिश के जो ड्रॉपलेट्स है उसके द्वारा एब्जॉर्ब कर लिया जाता है और एब्जॉर्ब करने के कारण जो सिग्नल है वो हमारे छत पे लगे हुए डिश तक पहुंच ही नहीं पाता। लेकिन केबल टीवी के केस में जो फ्रीक्वेंसी बैंड है वो सिग्नल जो है वो बड़े ही आराम से जो रेन है बारिश के बूंदों को पेनेट्रेट करके केबल ऑपरेटर के डिश तक आ जाता है और आसानी से सिग्नल का रिसेप्शन हो जाता है। इसलिए बारिश में केबल टीवी का सिग्नल में कोई दिक्कत नहीं होती, लेकिन DTH के केस में हम लोगों को नो सिग्नल की समस्या आ जाती है। इवन स्टॉर्म के केस में या आंधी तूफान के केस में आपको केबल टीवी के थ्रू लगातार सिग्नल मिलता रहता है, बशर्ते कि केबल टीवी ऑपरेटर से आपके घर तक जो केबल कनेक्शन है वो टूटा फूटा ना हो, वो केबल का प्रॉपर कनेक्शन अगर है तब आपको सिग्नल में कोई दिक्कत नहीं आएगी और लगातार आपको केबल टीवी के केस में सिग्नल मिलता रहेगा। तो ये बहुत बड़ा एडवांटेज है केबल टीवी सर्विस का। अगला एडवांटेज ये है कि अगर आपके केबल टीवी सर्विस में कोई कंप्लेन आ जाता है और उस कंप्लेन को ख़त्म करने के लिए आप केबल ऑपरेटर को कॉल करते हैं तो भले ही आपका कंप्लेन जल्दी रिजॉल्व ना हो, कुछ टाइम लग जाता है केबल टीवी सर्विस के केस में, लेकिन जो इंजीनियर आपके घर पे आता है वो कितनी भी बार आए, कितनी भी बार कंप्लेन को रिजॉल्व करने आए, वो पर विजिट के हिसाब से कोई पैसे नहीं लगते। मतलब जो कंप्लेन को रिजॉल्व करने के लिए केबल टीवी सर्विस के केस में आपको कोई पैसे नहीं देने होते हैं। लेकिन DTH के केस में अगर आपको कंप्लेन को रिजॉल्व करवाना है तो जब भी इंजीनियर आपके घर पे आएंगे DTH ऑपरेटर के, तो पर विजिट के हिसाब से आपको पैसे पे करने होते हैं। और कितने पैसे पे करने होते हैं, तो करीबन 200 से 300 रुपये पर विजिट के हिसाब से आपको DTH सर्विस के केस में आपको पैसे देने होते हैं। ये तो था केबल टीवी सर्विस के कुछ एडवांटेजेस। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि DTH सर्विस के क्या-क्या एडवांटेज आपको देखने को मिल जाते हैं। तो सबसे पहला एडवांटेज है DTH सर्विस का पिक्चर क्वालिटी, जी हाँ दोस्तों, DTH के केस में आपको बेहतरीन पिक्चर क्वालिटी देखने को मिल जाता है। इवन अगर सिंपल स्टैंडर्ड डिफिनीशन वाला सेट टॉप बॉक्स भी अगर लगाए हो आप, तो उसमें जो पिक्चर क्वालिटी मिलता है वो Cable TV के स्टैंडर्ड डेफिनेशन के पिक्चर क्वालिटी से कहीं बेहतर होता है। दूसरा एडवांटेज अगर बात करें हार्डवेयर की, मतलब DTH के सेट टॉप बॉक्स की और केबल ऑपरेटर के सेट टॉप बॉक्स की, Cable TV के सेट टॉप बॉक्स की, तो DTH के साथ जो सेट टॉप बॉक्स मिलता है वो कहीं बेहतर होता है Cable TV के साथ जो सेट टॉप बॉक्स मिलता है। दोनों का हार्डवेयर में बहुत ज़्यादा का डिफरेंस हो जाता है। और Cable TV के साथ जो आपको सेट टॉप बॉक्स मिलता है उसमें आपको फ्रीक्वेंट बेसिस पे हैंग करने की समस्या देखने को मिलती है, लेकिन DTH के केस में हैंग करने की समस्या उतना ज़्यादा देखने को नहीं मिलता है। और एक बहुत बड़ा एडवांटेज है DTH की उपलब्धता। मान लीजिए आपको टीवी एक ऐसे जगह पे देखना है जो कि रिमोट एरिया है, मतलब अच्छे से कनेक्टिविटी वहां पे नहीं है, मतलब सुदूर गांव वगैरह में आपको देखना है, तो वहां पे भी आप DTH कनेक्शन लगवा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप कहीं पे भी जाएं, आपके छत पे अपना एक डिश लग जाता है DTH का और टीवी के पास सेट टॉप बॉक्स लगा लेते हैं, उसके बाद सारा सैटेलाइट चैनल उसके थ्रू देख पाते हैं। लेकिन Cable TV सर्विस का जो रेंज होता है वो किसी खास रीजन तक ही सीमित रहता है। अगर उस रीजन के अंदर आपका घर है तभी आप Cable TV सर्विस को लगवा सकते हैं। अगर ऐसे जगह जहां पे Cable TV सर्विस नहीं है उस रीजन में, तो वहां आप Cable TV सर्विस नहीं ले सकते। उस जगह पे आपको DTH सर्विस ही उपलब्ध होता है, मतलब पूरे जियोग्राफी में आपको DTH का सर्विस देखने को मिल जाता है, लेकिन Cable TV सर्विस इस तरीके के सर्विस देने में मात खा जाता है। DTH का एक और एडवांटेज ये है उसका कस्टमर सर्विस। जी हाँ दोस्तों, DTH वालों ने कस्टमर सर्विस इतना अच्छा बनाया है कि मान लीजिए आपके सर्विस में कोई कंप्लेन आ रहा है तो आपके लिए 24/7 कस्टमर केयर सर्विस उपलब्ध है और डेडिकेटेड टीम बना दिए गए हैं कंप्लेन को रिजॉल्व करने के लिए। लेकिन Cable TV के केस में इस उस तरह की सुविधा नहीं मिलती है। उस तरीके का कस्टमर केयर का जो सर्विस है वो आपको Cable TV सर्विस के केस में नहीं देखने को मिलता है, जो कि DTH के सर्विस के केस में आपको देखने को मिल जाता है। वहाँ पे कस्टमर केयर का जो सर्विस है वो बहुत ही बेहतरीन होता है। DTH के सेट टॉप बॉक्सेस में आपको रिकॉर्डिंग का फीचर भी मिल जाता है, जो कि Cable TV सर्विस का जो सेट टॉप बॉक्स होता है उसमें नहीं देखने को मिलता है। कुछ खास केबल ऑपरेटर जो बड़े-बड़े ब्रांडेड बड़े-बड़े केबल ऑपरेटर्स हैं, कुछ एक ही है गिने चुने, वे लोग रिकॉर्डिंग का फीचर देते हैं। लेकिन जितने भी DTH ऑपरेटर्स हैं वे लोग अपने सेट टॉप बॉक्सों में रिकॉर्डिंग का फीचर दे देते हैं और वे रिकॉर्डिंग के फीचर बहुत अच्छे तरीके से उनके सेट टॉप बॉक्स में काम भी कर, करता है। तो ये रिकॉर्डिंग वाला फीचर के मामले में भी DTH जो है वो Cable TV से कहीं आगे है। DTH का एक और एडवांटेज ये है कि मान लीजिए कि आपका घर जिस रीजन में है उस पूरे रीजन में पावर कट हो गया और केबल ऑपरेटर जिस रीजन में है मान लीजिए वहां पे पावर कट हो गया और अलग-अलग जगहों पे जो उनके डिवाइसेस लगे होते हैं, मतलब एम्पलीफायर वगैरह जो लेते हैं लगे होते हैं, उनका भी पावर कट हो जाएगा इस केस में। उसके बाद भले ही आपके घर में आपका अपना पावर बैकअप है, उसके बावजूद भी इस केस में आपके घर में Cable TV सर्विस बंद हो जाएगा। लेकिन DTH के केस में अगर आपके घर में आपका अपना पावर बैकअप है तब आपका DTH जो सर्विस है वो लगातार मिलता रहेगा, क्योंकि आपका अपना इंडिपेंडेंट डिश छत पे लगा होता है और इंडिपेंडेंट सेट टॉप बॉक्स आपका अपना खुद का आपके घर में लगा होता है। तो आप अपने सेट टॉप बॉक्स में खुद का पावर दीजिए और बड़े ही आराम से सैटेलाइट चैनल उस केस में आप मजा उठा लेते हैं। तो ये भी एक अच्छा एडवांटेज DTH के केस में आपको देखने को मिल जाता है। दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे कि आज का ये जो दौर है केवल लाइव सैटेलाइट चैनल देखने का नहीं है। बहुत सारे लोग ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पे अलग-अलग कंटेंट्स को देखना चाह रहे हैं, अलग-अलग वेब सीरीज देखना चाह रहे हैं। उस केस में वे लोग उस तरीके के सेट टॉप बॉक्स की तलाश में रहते हैं जो कि एक हाइब्रिड सेट टॉप बॉक्स हो, मतलब जो कि एक एंड्रॉयड सेट टॉप बॉक्स हो, और उस बॉक्स की मदद से वे लाइव टीवी तो देख ही सके और साथ ही साथ इंटरनेट कनेक्शन करके डिफरेंट डिफरेंट ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पे चलने वाले कंटेंट का भी मजा ले सके। तो इस तरीके का set top box DTH service provider ज़्यादातर लेकर आ रहे हैं। जैसे कि एयरटेल का अपना एक्सट्रीम बॉक्स है जो कि हाइब्रिड बॉक्स है, टाटा स्काई का Tata Sky Binge plus set top box है। तो इस तरीके से अलग-अलग DTH ऑपरेटर्स जो है, DTH सर्विस प्रोवाइडर जो है, वो लोग हाइब्रिड सेट टॉप बॉक्स दे रहे हैं। लेकिन Cable TV सर्विस के केस में आपको कुछ एक सर्विस प्रोवाइडर को छोड़ के आपको इस तरीके का हाइब्रिड सेट टॉप बॉक्स देखने को नहीं मिलता है। तो इस लिहाज से भी DTH के केस में आपको हाइब्रिड सेट टॉप बॉक्स देखने को मिल जाता है, जो कि Cable TV में आपको बहुत कम ही देखने को मिलता है। DTH के साथ एक बहुत अच्छा फीचर ये देखने को मिलता है कि जब आप किसी DTH सर्विस प्रोवाइडर का कनेक्शन लेते हैं तो उसके साथ आपको मोबाइल टीवी का भी सर्विस देखने को मिल जाता है। जैसे कि आप टाटा स्काई का DTH अगर आप अपने घर पे लगवाते हैं तो उसका मोबाइल टीवी भी आपको देखने को मिल जाता है। उसके लिए टाटा स्काई का एप्लीकेशन है, वो आप अपने मोबाइल में इंस्टॉल करते हैं तो आप लाइव टीवी का मजा अपने मोबाइल पे भी ले पाते हैं। मतलब टाटा स्काई के सेट टॉप बॉक्स की मदद से घर पे लाइव टीवी टीवी पे देखते हैं और उसके एप्लीकेशन की मदद से मोबाइल पे लाइव टीवी देख पाते हैं। इस तरीके का फीचर Cable TV में नहीं देखने को मिलता है। देखने को अगर मिलता भी है तो एक आध दो जो सर्विस प्रोवाइडर है उनके साथ देखने को मिलता है। तो पूरे इंडिया में बहुत कम जगह उस तरीके के सर्विस प्रोवाइडर इस तरह के सर्विस दे रहे होते हैं। लेकिन DTH के केस में आपको मोबाइल टीवी सर्विस का भी बहुत अच्छा फीचर देखने को मिल जाता है। DTH का एक और एडवांटेज ये है कि DTH को आप ऑनलाइन रिचार्ज कर सकते हैं और ऑनलाइन रिचार्ज के केस में आपको फ्रीक्वेंट बेसिस पे अलग-अलग ऑफर्स देखने को मिलते हैं। कई वॉलेट जैसे पेटीएम, फ़ोनपे ये फ्रीक्वेंट बेसिस पे ऑफर देते रहते हैं और कैशबैक का जो ऑफर है वो आपको मिलता रहता है। लेकिन Cable TV के केस में इस तरीके का ऑफर नहीं मिलता है। जनरली केबल ऑपरेटर्स के जो स्टाफ होते हैं वे आपके घर पे आके कैश ही ले जाते हैं। तो इस तरीके का जो ऑफर है वो DTH के केस में ही आपको देखने को मिलता है। DTH का एक एडवांटेज ये है कि मान लीजिए अगर आपके घर में DTH का कनेक्शन है और आप अपने घर को शिफ्ट करना चाह रहे हैं, रिलोकेट हो रहे हैं, तो एक जगह से दूसरे जगह या शहर भी आप चेंज कर रहे हैं तो अपना डिश को खोल के ले जाइए, सेट टॉप बॉक्स साथ में ले जाइए और उस शहर में उसी सेट टॉप बॉक्स और उसी डिश को वहां पे इंस्टॉल करवा के आप बड़े आराम से DTH पे जो चैनल चल रहे हैं उसका मजा ले पाते हैं। लेकिन Cable TV सर्विस के साथ जो आपको सेट टॉप बॉक्स मिलता है वो अगर रिलोकेशन के केस में किसी दूसरे जगह जाते हैं तो वहां पे Cable TV सर्विस प्रोवाइडर तो अलग होते हैं, तो वहां पे जो आपका सेट टॉप बॉक्स है Cable TV का वो वहां पे काम नहीं भी कर सकता है। और इस केस में आपका जो पुराना सेट टॉप बॉक्स है, पहले वाला जो सेट टॉप बॉक्स है वो बर्बाद हो जाता है, वो रखना पड़ जाता है, आपको फिर से नया सेट टॉप बॉक्स नए केस में खरीदना पड़ जाता है। तो रिलोकेशन के केस में भी DTH जो है वो कहीं पे भी इंस्टॉल हो जाता है, लेकिन जो Cable TV सर्विस प्रोवाइडर का सेट टॉप बॉक्स है वो सारे ऑपरेटर के साथ कंपेटेबल नहीं होता और आपको अलग-अलग सर्विस प्रोवाइडर के लिए अलग-अलग सेट टॉप बॉक्स लगवाने का झंझट का सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों ये था DTH सर्विस और Cable TV सर्विस का फुल कंपैरिजन। मुझे पूरा उम्मीद है कि आपको ये कंपैरिजन बहुत ही अच्छा लगा होगा। तो अगर आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा है तो वीडियो को जरूर लाइक कर दे, दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कर दे ताकि सारे दोस्त लोग भी इस कंपैरिजन को देख सके और अपने घर में अगर उनको टीवी का कोई कनेक्शन लगवाना है तो वो डिसीजन को आसानी से ले सके। और अगर आपके मन में कोई सुझाव है, कुछ कहना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड, इस चैनल से रिलेटेड, तो नीचे कमेंट बॉक्स इसी के लिए दे दिया गया है, उस कमेंट बॉक्स में जाए और बेझिझक लिख डालें। और जाने से पहले याद दिलाना चाहूँगा कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं या केवल वीडियो देखते हैं, चैनल को नहीं सब्सक्राइब करते हैं, तो प्लीज़ आप इस चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ के साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि जैसे ही इस तरह का वीडियो अपलोड हो तो सबसे पहले आपको देखने को मिल जाए। तो दोस्तों अब इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं इस तरह के और अच्छे अच्छे वीडियोज के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।